What's up guys, I hope you are doing well, I am weird, welcome to Stradler family Lecture start करते हैं एक शांदार डे के साथ में और शांदार दिन आप लोग का तब होगा जब आप लोग शांदार इसकी सुरुआत करेंगे तो इसी तरीके से आईए आज कभी सेसन हमारा रहने वाला है तीन पार्ट में ये डिवाइड होगा जो कि मैंने आप लोगों से लास्ट वीडियो में पूछा था तो नाम है इस भोगोलिक संकेत का भावानी जमा कलन ये एक तरीका कारपेट या फिर आप लोग दरी बोल सकते हैं ये इस तरीकी डिजाइन की देखने को मिलती है तो ये important है इसके बारे में आप लोग हलगा सा idea रख सकते हैं next जो आप लोग के सामने है next जो JTI जिसके बारे में आप लोग को बताना है ये है कॉंड़ा पली बॉमलू आप लोगों को नाम सुनकर इसके बारे में अंदाजा नहीं लगए कि आखिर ये है क्या जब आप लोग देखेंगे तो देखने के बाद में काफी अच्छा लगए कि आखिर एक्ट्वल में ये है क्या बच्पन में आप लोगों ने काफी यूज किया है इसको इतना आप लोगों में हिंट दे देता हूँ आईए अब इसके बारे में आप लोग जाकर देखेगा किस राजे में इसको जैट टेक का दरजा देखे गया और कौन सी केटेगरी में ये आता है तो जाकर पिक्टर भी देखेगा तो आप लोगों पता चल जाएगा किस के बारे में मैं बात यहां पर कर रहा हूँ आईए चलते हैं अपने अगले सेक्सिन के और यहां पर बात करेंगे छोड़े से वोम अप क्यूज के बारे में इसके बाद में डेटेल में हम लोग कुशन देखेंगे बात की जारी आप बोर्डर गावासकर ट्रोफी के बारे में आखिर यह किस के नाम पर यहां पर रखे गई है तो हमारी कंट्री के सुनिल गावासकर जी है आप और जो एलन बोर्डर है इनका नाम आप लोग को सामने है आप आप लोग को बताना है कौन सी कंट्री के यह है इन दोनों के दोरा 10,000 टेस्ट जो रन बनाएगे अपने केरिर में तो इसके नाम पर यहाँ पर यह ट्रोफी यहाँ पर खेली जाती है तो आप लोगो बताने है दूसरी कौन सी परसनेलिटी है कंट्री का नाम क्या है इस परसनेलिटी की नेश्ट बात की जा लिए मिनिश्टी के बारे में आप लोगे यहाँ पर बताना है जिसके दौरा अभी 5000 सीर्स जो जवार नवोटे विद्दाल है उनमें बढ़ाने की बात की गई है तो यहाँ पर एजुकेशन से लेटर कौन सी मिनिश्टी काम करती है उसके बेस पर भी आप लोग आंसर दे सकते हैं जो कि मैं हमेशा से आप लोग यह बात रिपीटेडली बोलता हूँ आगे बात फिर से हाँ पर आप लोग एक मिनिश्टी के बारे मताना है जिसके द्वारा नेसल अवोड दे जाते हैं आंगनवाडी जो वरकर होते हैं उनके लिए एक्सेप्सनल अचीवमेंट अगर वो करते हैं कुछ अदभुत अगर वो काम कर देते हैं तो यह अवोड यहाँ पर उनके लिए दिये जाता है यह अवोड कौन सी मिनिश्टी देती है इसरो के चेर्मेंट डोक्टर केवी सिवन के द्वारा बोला गया कि जो रिसेंटली अभी यूनियन बजट आये था उसमें हाँ पर 10,900 करोड रुपे हाँ पर development के लिए दिये गए satellite launch के लिए next 4 year के लिए तो यह 4 year में approximate कितने satellite यहाँ पर launch के जाने इस रो को इस रो के द्वारा जिसके लिए 10,900 करोड रुपे इस रो को दिये गए हैं तो यह आप लोग को बताना है dare to dream यह एक तरीक यहाँ पर अभी recently एक quiz तरीक यहाँ पर यह स्टार्ट किया गया था एक innovative technology development के लिए तो आप लोग कोई भी ऐसा development अगर करेंगे तो यहाँ पर इसके बारे में आप लोग को बताना है कि किस के द्वारा यह स्टार्ट किया गया था जो की काफी interesting और important है और यहाँ पर यह भी होता आप लोग को साथ याद होगा इसकी date पहले कम ती फिर आगे date extend कर दी गए थी और मैंने बोला था फिर से आप लोग जाकर apply कर सकते हैं नेस्ट किस country के द्वारा है हाँ पर बोला गिया है यह एक तरीगी योजना है तो यह योजना किस राज्य के द्वारा लॉंच की गई है अटल आयूश मानिहा पर उस राज्य का नाम है तो इस राज्य के द्वारा लॉंच कही है वह राज्य कौन सा है नेस्ट बात की जारी है सिंग लीला नेसल पाक यह कहां पर situated है हमारी country में यह question है तो नीचे अपना score जरू लिखेगा जब आप लोगको आंसर बताऊंगा कि score का आप लोगका कितना रहा आस्टेलय के एलन बोडर और हमारी country के सुनिल गावसकरजी के नाम पर यह trophy इंडिया और आस्टेलय की बीच में खेली जाती है Human Resource Development Ministry जो की परकाज जावेटकर जी केंडर में है आप इसके द्वारा बोला गया कि 5,000 नई सीट यहाँ पर लानी है अभी जवार नवोजय विद्धाले के अंदर Woman and the Child Development Mr. मेन का गांधी जी के द्वारा confirm किया गया है आप जो भी national award दिया रहे है आंगनवारी वरकल के लिए exceptional achievement के लिए आने वाले टाइम में बोला जा रहा है कि next four year में लगबग 40 satellite हमारी country के द्वारा छोड़े जाएंगे जिसके लिए 10,900 क्रोड रुपे आप बजट allocation दिया गिया है तो बजट का जो allocate किया गिया है आपर ये 10,900 क्रोड रुपे किया गिया है डिया एडियो के द्वारा लॉंच किया गियता है यहाँ पर डियर टू ड्रीम जिसके तैज नहां पर कोई भी innovative idea लेकर अगर आप लोग जाते हैं तो उसके time पर यहाँ पर यह बाते की जारी थी ठीक है तो यह important है हलका सा idea आप लोग रचते हैं बिटेन के security minister के द्वारे ह जो है यह Darjeeling district यह West Bengal में है जो कि आप लोगों पता होना चाहिए क्योंकि Darjeeling काफी news में था recently कई तरीकी पोलम प्रोटेस्ट वगरा वहाँ पर देखने को मिल रहे थे जब language की बात आ रही थी तो ठीक है तो इसलिए local कोई भी news आप लोगों से पूछी जा सकती है खासकर ज अगले question की काफी important question है वेनुजुला आज के डिमें बहुत ज़्यादे news में है तो वेनुजुला को यह बताया गिया कि कौन से के साथ में country की border touch करती है पेरू बोला गिया है दूसरा ब्राजील कोलंबिया सुरीनाम और यहां पर है ग्योयना तो कौन सी country के साथ में border touch करती ह A में बोला गिया 1,2,3, B में बोला गिया 1,2,3,5, C में बोला गिया 2,3,5, D में बोला गिया 1,3,4,5 तो यह मैंने आप लोग को कम से कम अगर ना भी जानने में देखा जाए तो आप लोग को 3-4 महिने के अंदर यह country में लगबग 8-9 बार आप लोग को map में दिखा चुक ह और बार बार आप लोग को आसपास वाले area बताता हूं तो अब आप लोग का time आगया answer देने का answer बताइए आईए answer देख लेते हैं एक बार answer जो है आपर यह देखिए यह हो गया वेनुजुला यहाँ पर आप लोग को लंबिया देखने को मिलेगा नीचे ब्राजिल और य होगे आप आप क्या होगे answer answer होगे 2,3 & 5 2 पे क्या है ब्राजील 3 पे क्या है आपर कोलंबिया और 5 पे है ग्वेना ठीक है तो पेरू और सुरिणाम यह आपर नहीं है आगे बढ़ते हैं अगले जो दो question है काफी important और आप लोग के mind में काफी clarity लेकर आने वाला पहला question आप प्रोजेक्ट हैं यहाँ पर प्रोजेक्ट स्टार्ट किये हैं यह खासकर यह ministry of road, transport and highway हैं यहाँ पर काम करती है इसी के साथ में बोला गया है कि यह sort file करती है निके miss करती है नोर्थ इस्ट वाले एरिया को connect नहीं करती है जो भारत माला प्रोजेक्ट है आंसर पूछा गया कि कौन सा आंसर यहाँ पर incorrect है ताही एक बार आप लोग समझ लीज़े ताकि आप लोग के माइन में कोई confusion नहीं न रहे इस तरीएगा भारत माला ज highway यह आप लोग के हाँ पर मिश्टी देखने को मिलेगी तो answer क्या हो गया answer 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 हो गया बी क्योंकि incorrect पूछा गया नोर्थ इस्ट वाले इरे को connect करती है ऐसी बात नहीं है इसी के opposite एक और question आप लोग का बनता है आप वो question है यहाँ पर आप लो करेंगे इसलिए मैंने दोनों question एक साथ में डाल है बना करें आप आप ताकि आप लोग दोनों में difference समझ सकें और exam में कोई confusion माइंड में ने रहे यहाँ पर भी जो पूछा गिया है वो incorrect question आप लोगों से पूछा गिया है सागर माला जो program है यह flagship program है ministry of road transport and highway का promote करने के report तो यह trade काफी आसान रहेगा और infrastructure भी काफी development यहाँ पर हो जाएगी तो कौन सी statement यहाँ पर incorrect है यह आप लोग को बताना है तो अभी देखेंगे कौन सी ministry काम करेगी दूसरे आपर यह 60% नहीं है यह maritime की जब बात की जारी तो काफी large हमारा जो है आपर खासकर अगर country का आप लोग यह trade की बात करेंगे तो बहुत large trade depend करता है लगपक 90s के approximate में सबसे पहले आप लोग यहाँ पर देखे भारत माला ज यह सारे जो पोट आप लोग है यह विस्टन घाट हो गया और यह इस तरीके से जो सारे पोट है इन पर इन पर इन पर मेंट करने की बात की जा रही है ताकि इन ट्रीके जो हमारी country है उसके इंटरनल पार से भी इनको अच्छे से connect के जा सेगे माली यह कोई raw material लेकर आना है तो यहाँ पर एक तरीक से logistic provide करा जाएगा कि आसानी से यहाँ पर चीजों को भेजा जा सके एक जगे से दूसरी जगपा यह हमारी country की जो boundary है यह लगबग यह आप लोग को 7500 km के करीब coastal boundary हमारी देखने को मिलती है तो इस coastal boundary को develop करने की बात की जा रही है इसी coastal boundary से हमारी country तरीका जो Arabian Sea के हुसास थू होते वे यह फिर बेव बंगाल के थू होते वे यह जो वयापार होता है इसका volume लगबग 90% है जो 60% बोला है वो भी गलत है ठीक है और ministry of shipping जो हाँ पर काम करने वाली है यह है ministry of shipping नाखी road and transport highway क्योंकि हाँ पर बात जो की जा रही है वो पानी की की जा रही है तो इस तरीके से भी आप लोग के माइंड में हलका सा idea सा होना चाहिए तो waterways को कैसे develop किया जा सकते है और ऐसी वात नहीं है rail और road develop नहीं करेंगे वो भी develop करेंगे पर लेकिन main connectivity provide कराने के लिए develop करेंगे in port के थुरू तो इसलिए मैंने आप लोग को बोला दो आई अगे बढ़ते हैं अगला question यहाँ पर बात कर रहा है GIAN के बारे में तो यह है क्या यह एक तरीके से बोला गया इसको global initiative of academic networks यह higher education के लिए हमारी country में एक system provide कराने की बात की जा रही है पहली statement दूसरी statement बोला जाए ministry of human resource and development की बात की जा रही है तो कौन सी statement incorrect है तो incorrect के ब only one B में बोला गया only two C में बोला गया both D में बोला गया none of the above तो दीखे सबसे पहली अगर ministry की बात करी जाए education की अगर बात हो रही है तो एक human जो है वो human capital बन जाता है तो इस तरीके से आप लोग understand कर सकते हैं और यह जो GIAN यह network यहाँ पर create करने की बात की जा रही है यह हमारी country में higher education का जो system है उसको improve करने की कोशिस की जा रही है और जब हम लोग higher education की बात करते है तो जो हमारी इस country के अच्च अच्च अच् यहाँ पर incorrect पूछा गिया है मैंने फिर से आप लोग को बताता हूँ अगर कहीं पर भी कोई भी ऐसी statement आप लोग को देखे सबसे पहले statement पढ़ने के साथ में आप लोग यह देखे पूछा क्या जा रहा है वरना question आते आते भी आप लोग उसको गलत कर बैठते हैं और यह इसलिए बार-बार में आप लोग को बोलता हूँ ओके आगे बढ़ता हूँ कुछ statement यहाँ पर आप लोग के सामने दे रखे हैं इनी statement में से आपर यह बताना है यह किस से related है ठीक है तो सबसे पहले बात की जारी है कि यह पाया जाते हैं आपर कैबुल लाम जाओ नेसल पा लोग के अंदर में ठीक है नीचे 4 नाम दे रखे हैं आपर एक है deer के बारे में हिरन के बारे में एक है tiger दूसरा है लोयन और एक हैं आपर black bug के बारे में तो यहाँ पर किस के बारे में यह statement से यह आप लोग के सामने question यह पाया जाते हैं आपर यह है यह आपर cable lamb jaw नेसल पा तो यह कई बार यहाँ पर situation देखने को मिलती है, तो कौन सी statement इससे little correct है, यह question आप लोगों से पूछा गिया है, यह यह क्या है यहाँ पर यह बात की जारी है, ब्राउन एंटिलर, डियर, यह फिर बंगाल टाइगर, यह फिर एसेटिक लायर, यह फिर ब्लैक बग, तो क्या ह आइए actual में, answer आइए देख लेते हैं, answer से रूबरू करा देता हूँ, यह एक तरीके से आपर जो बात की जारी है, deer है आप लोगे सामने, dancing deer भी इसको बोलाता है, bro antillar deer भी इसको बोलाता है, ठीक है, और सी के साथ में संगाई, यह भी सी के नाम सारे आप लोगों यहाँ प आप लोगों बता हूँ, यह भी मनिपूर के अंदर ही है, जहाँ पर यह ऐसा deer यहाँ पर पाया जाता है, और यह मैंने आप लोगों बता है, पोचिंग और यह सारी चीजों का काफी सिकार रहता है, तो इसलिए हाँ आप यह इंडेंजर लिस्ट में आगे है, जो की काफी कम कॉंटेटी में बचा हुआ है, तो यह कुछ बाते हैं, जो आप लोग इसके बारे में याद रख्षते हैं, कई बार कोईशन ऐसे पूछ ले जाते हैं आप लोगों से, तो आंसर क्या होगे है, हाँ पर इसका आंसर होगी है, इसका A, यह निके ब्रो एंटिलर्ड अडि होती है, तो कौन सी एजनसी है, जो हमारी कंट्री में उसको टैगल करती है, तो आंसर आईए देख लेते हैं, ता कि आप लोग अंडिस्टेटर्य पाएं, आंसर है D, क्या होगे हैं, आप नेशनल इन्वेस्टिगेटिंग एजनसी, जिसको आप लोग रो बोलते हैं, और D जो कि टेरर को combat करने के लिए हमारी country है बनाएंगी ये इसको center counterterrorism law enforcement agency भी बोलते हैं कोई भी crime criminal activity ऐसी होते है तो किसी भी राजे के अंदर जाने के लिए इसको उस राजे की permission लेने की जुरत नहीं पढ़ती है बिना मेरा pm कर्मीस कि left वाई टेरर अटेक है 2008 में उसके बाद में हाँ पर हम लोगों ने बनाया रियलाइज किया कि हाँ ऐसी कोई एजेंसी होनी चाहिए जो कि हाँ पर राज्य की कोई बाउंडरी माने ही नहीं कि कोई बाउंडरी भी है पूरी कंटियों कैसे सिक्योर करना है और टेरिस्ट अक्टिविटी को कैसे कंट्रोल करना है क्योंकि terrorist activity आज केड़ में globalized phenomenon हो चुकी है अगर हम लोग अपनी country में कुछ ऐसे विघन रखेंगे यहाँ इस राज्य में जाना है इस राज्य में नहीं जाना है तो कभी भी terrorist को नहीं पगड़ पाएंगे क्योंकि वो UP से बिहार और बिहार से नीचे मध्या परदेश और मध्या परदेश से फिर नीचे महराष्ट और नीचे होता हो तामिलाडू केलाप हो जाएगा स्टेट चेंज करता रहेगा और कोई भी उसको पगड़ नहीं पाएंगे तो इसलिए हाँ पर कोई स्टेट की बाउंडरी नहीं है जहाँ पर चाहिए एंट्री कर सकते हैं इसलिए हाँ पर ये इसको यहाँ पर टैगल करने के लिए हमारी कंट्री में 2008 में बनाया गया था तो आंसर क्या हो गया? आंसर हो गया D यानि कि NIA National Investigation Agency बात करते हैं अगले question की interesting important है और खासकर इस साल के लिए इसकी importance थोड़ी और ज़्यादा बढ़ जाती है पूछा गया कि incorrect बताना है आप लोग को International Labour Organization के बारे में International Labour Organization का जो गटन किया गया था वो 1919 में किया गया था यह बोला जा रहा है क्योंकि यहाँ पर यह बोला जा रहा है कि इसके 100 साल complete हो चुके हैं इसलिए 100th anniversary celebrate कर रहा है तो क्या यह statement सही है? बाकी है मैं आप लोग कई बार बता भी चुकों अगर आप लोग याद करते हैं उची जोगों तो नेक्स बोला जा रहा है ILO यहाँ पर लॉंच किया गया future of work initiative यह इसके दौरे हाँ पर state किया गया social justice provide कराने के लिए जनता को यह इसके दौरा launch initiative है तिसरी statement है कि ILO एक only tribe at I UN की agency है जहाँ पर together काम किया जाता है लाने के लिए government, employee और जो worker है सारे को यहाँ पर मिलकर काम कराने की बात की जाती है तो कौन सी statement यहाँ पर incorrect है तो answer है D यहनि के कोई भी statement यहाँ पर incorrect नहीं है सारी statement यहाँ पर correct है reason के reason यही आप लोग यहाँ पर देखते हैं जो इसका गठन किया गया था यह 1919 में किया गया था जो कि यहां पर शांदा तरीके से काम करती है All over world में कहीं पर भी कोई ऐसी पोलम देखने को मिलती है तो यह हमेशा picture में आती है इंडिया founding member है पर लेकिन बहुत सारे ऐसे इसके चीजे हैं जो हम लोग के द्वारा ratify अब तक नहीं किये गए है Only 189 जो इसके convention है उन में से only 47 convention ही हमारे द्वार ratify हाँ पर किये गए है तो question यह भी बन सकता है कि only half convention हम लोगों ने ratify किये है हाँ से ज़दे ratify किये है तो हम लोगों ने बहुत कम convention अब तक यहाँ पर ratify हमारी पारलेमेंट के द्वारा किये गए है ILO celebrate कर रहे है 100th year तो इसलिए question और important हो जाता है क्योंकि 12 साल यहाँ पर इसका हो गया है 2019 में जो कि 1919 में create किये गई थी इसी के साथ में हाँ पर अगर बात की जाए new initiative जो start किया गया है यह future of work initiative यहाँ पर ताकि social justice यहाँ पर लाया जा सके all over world तो यह इसी के दोरे हाँ पर start किया गया है तो यह तमाम question के answer यहाँ पर देखेंगे तो आप लोगों को लगेगा answer D है यानि के कोई भी गलत नहीं है सारे सही है ठीक है आगे चलते हैं बड़ा ही interesting और प्यारा सव question है यह बात की जा रही है biodiversity heritage site के बारे में यह declare की जाती है as पर यहाँ पर provision जो की biological diversity act 2002 का है उसके इसाब से यहाँ पर biodiversity heritage यानि के जय विविद्दा विरासत इससतल यहाँ पर declare किया जाता है और correct statement पुछा गया है दूसरा बोला गया central government जो है वो notify करती है area यहाँ पर क्या importance है biodiversity heritage site दूसरी statement यहाँ पर यह बोला गया है A सही है only one B सही है only two C सही है both D सही है none of the above तो कौन सा answer सही है answer जो हैं पर आप लोगे सामने होगा वो correct पुछा गया है और correct answer होगा A जी हाँ यहाँ यहाँ पर जो center बोला गया यह center नहीं है यहाँ पर state government काम करती है state government काम करती है local area के साथ में concern करकर कि क्या इस area को biodiversity के लिए importance area declare किया जा सकता है तो यह काम central government का नहीं है यहाँ पर राज्य government का है ठीक है और बाकी biological diversity act 2002 के इसाब से ही हाँ पर काम किया जाता है तो इसका section जो act के हाँ पर 37 है वो यह power यहाँ पर central government के हाथ में नहीं यह state government के हाथ में यह power देता है तो बड़ी frequently ऐसे question बन जाते है तो यह था हमारा आज का नननसा प्यारा सा मुननसा discussion आई होफ कि आप लोग को lecture पसंद आयोगा पसंद आता तो like करना मत भूला किजिए नहीं पसंद आता तो dislike करने का भी पूरा हक है बाकी lecture की PDF डाउनलोड कर सकते हैं लिंक वीडियो के नीचे description box में आप लोग मिल जाएगा अगर notification नहीं मिलता है जो कई बच्चों की problem होती है तो telegram जोइन किजे एकदम आप लोग को notification मिलेगा यहाँ पर तो इसको आप लोग जोइन करकर रखिए ताकि आप लोग को कोई भी वीडियो नहीं छोटे बाकी Facebook, Instagram और Twitter पर आप लोग कनेट रह सकते हैं सारे लिंक वीडियो के नीचे description box में मिल जाएगे तो मिलता हूं नेक्स लेक्चर में बड़ो को नमस्ते, छोटो को प्यार, छोड़ी से life and enjoy को रहार तब तक के लिए जैहिंद